हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जितनी मेरे फ्रेंड चैनल को न्यू देख रही हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई नई नोटिफिकेशन neet 2022 की मिल सके और आने वाली जो neet 2023 की परीक्षा है उसमें क्या-क्या बदलाव आने वाले हैं, आपकी जो परीक्षा की डेट है वो दोस्तों क्यों चेंज करी जा रही है और सही पटरी पर लाने का मतलब क्या है neet की परीक्षा को और जेई की परीक्षा को। इन सभी बातों की जानकारी दोस्तों वीडियो में देने वाला हूं, बने रहिएगा वीडियो को अंत तक और बिना स्किप करिए देखते रहिएगा, बात तभी समझ में आएगी। अब दोस्तों आपको पता है कि कोरोना करके 2-3 साल तक neet की परीक्षा कभी आगे हो रही है कभी पीछे हो रही है और कुदरती लेट ही चल रही है और परीक्षा लेट होने की वजह से रिजल्ट लेट आता है, उसकी वजह से दोस्तों हमारा काउंसलिंग का प्रोसेस लेट हो जाता है, जिसकी वजह से जो बैचेज हैं 2022-23 के जो हाँ वो क्या होते जा रहे हैं दोस्तों, दिन पर दिन क्या होते जा रहे हैं, लेट होते जा रहे हैं। अब इसी के चलते हम आपको बताएं कि NTA ने अब क्या फैसला लिया है और क्यों डेट जो है वो सही पटरी पर लाने की कोशिश की जा रही है। तो आपको दिखाते हैं वो न्यूज़। अब यहाँ पर दोस्तों 2023 में पटरी पर आएगी neet जेई एडवांस परीक्षा। यहाँ पर दोस्तों लिखा गया है कि देश के मेडिकल कॉलेज और आईआईटी में प्रवेश के लिए होने वाले neet एवं जेई एडवांस परीक्षा 2023 में पटरी पर लौटेंगे। यहाँ इसका मैं आपको सार बता देता हूँ, समरी बता देता हूँ कि दोस्तों जैसे कि 2-3 साल कोरोना संक्रमण के चलते 20, 21 और 22 neet जो है और जेई की जो परीक्षा है वो दोस्तों क्या हो रही है, उथल पुथल हो रही है। यहाँ नहीं कि आपका जो एग्ज़ाम है वो एक बार लेट हो गया, उसके बाद से वो लेट ही चल रहा है। तो इसलिए 2023 से ये निर्णय लिया गया है कि 2023 से आपको क्या देखने को मिलेगा, आपका जो एग्ज़ाम है वो सही neet यानी कि मई या फिर जून में देखने को मिलेगा। या तो हमारा लास्ट मई में होता है या फिर जून की स्टार्टिंग में होता है, तो वहाँ पर देखने को मिलेगा, जिससे जो neet है हमारा जो national eligibility cum entrance test है वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर होगा, उसके बाद रिजल्ट टाइम पर आएगा और उसके बाद आपकी जो काउंसलिंग की प्रोसेस है वो भी सही होगी। देरी हुई तो फिर दोबारा परेशानी होगी। और यहाँ लिखा हुआ है कि अगले साल नवंबर दिसंबर में कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, लिहाजा जनवरी से जून तक परीक्षाओं के लिए बेहतर समय रहेगा। प्रतियोग, प्रतियोगी परीक्षा कराने वाली संस्थान को परीक्षा आयोजन के बाद परिणाम और काउंसलिंग के लिए प्राप्त समय मिल पाएगा। इसलिए आपको बोल रहा हूं कि अब neet 2023 वाले जितने भी स्टूडेंट हैं अपनी कमर कस लें और तैयारी जो है दोस्तों वो ज़ोरों शोरों से करते रहें। इसी के चलते आपको और न्यूज़ टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। Thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।